दोस्तों नमस्कार, आपके घर में हो महालक्ष्मी का प्रवेश। मैं हूं Devesh. दोस्तों रोजाना सुबह सात बजे हम आपके लिए छह महत्वपूर्ण खबरों का मजेदार एनालिसिस लेकर आते हैं, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उसी क्रम में आज हम चर्चा करेंगे कि कांग्रेस भाई साहब, आजकल इनको पांडवों की और भगवान श्री राम की याद बहुत आ रही है, लेकिन हिंदुओं के साथ जो इन्होंने दुर्व्यवहार किया है, हिंदुओं की पीठ पर जो छुरा घोंपा है नया बिल्कुल ताजा तरीन, उसकी चर्चा करेंगे। साथ में भैया जयशंकर साहब ने भैया जी Canada को जो है ढक्कन खोल दिया है ढंग से भाई साहब। तो उधर रूस, सोचो आप, अमेरिकन बंदरगाहों पर हमला करने की तैयारी कर रहा है भाई साहब। तो बोरवेल जो बोरिंग होती है जिससे पानी निकलता है भैया जी, आपके खेतों में होगी, हो सकता है घर में भी हो, उसमें से पानी चला जाता है। तो इस समस्या का सॉल्यूशन निकाला है स्टार्टअप ने, हमारे काम की बात है। शेयर मार्केट में गिरावट चल रही है तो व्यू कैसे बनाना है भविष्य का। साथ में Schaeffler, ये कंपनी है, इसमें हमारा निवेश है और इसको लेकर स्ट्रेटेजिक अपडेट आई है, तो वो जो डिस्कशन होगा हमारे स्टूडेंट्स का बेहद काम का रहने वाला है। हर घटनाक्रम एक से बढ़कर एक है, आपको पक्के से मजा आएगा। साथ में रामनवमी और हनुमान प्राकट्योत्सव के अवसर पर आप सभी के आदेशानुसार हम 50% तक का भारी भरकम डिस्काउंट दे रहे हैं अपने सभी चार कोर्सेज पर। इसलिए आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, क्लिक करके अपना पसंदीदा कोर्स ज्वाइन कर लीजिएगा। अब दोस्तों अभी आज की तो बात है, प्रियंका वाड्रा जो है बड़ा चिल्ला रही थी कि साहब पांडव ये हैं, भगवान राम वो हैं। हमने कहा कि भैया जी तुम्हें इतिहास सिर्फ इसलिए आता है कि आपको अपने परिवारवाद की प्रोटेक्शन करनी है। मतलब इनको भगवान श्री राम का सिर्फ परिवार ही दिख रहा है। उन्होंने जिंदगी भर जो संघर्ष किया, पांडवों ने जो संघर्ष किया, वो नहीं दिखता, वो नहीं दिखता। बस उनके परिवार को ढाल बनाकर ये अपने परिवारवाद की सुरक्षा करना चाह रहे हैं। लेकिन दोस्तों इनका असली चेहरा देखो आप कि पाकिस्तान दे दिया, बांग्लादेश दे दिया, इन्हीं के शासनकाल में हुआ भाई साहब, टुकड़े करवा दिए, लेकिन इनका मन नहीं भरा है, इन्हें और टुकड़े करवाने हैं। भैया जी हिंदुओं के सबसे बड़े दुश्मन है ये। देखो आप, चार परसेंट reservation दिया, वो भी किस आधार पे? धर्म के आधार पे। अरे भैया तुम्हें धर्म के आधार पे reservation देना था तो अंग्रेज क्या बुरे थे? अंग्रेज भी यही करते थे, तुम भी यही कर रहे हो। मुगल भी यही करते थे, तुम भी यही कर रहे हो। धर्म पर आधारित reservation देश के टुकड़े कराएगा, ये कोई अनुमान नहीं है, ये इतिहास ने सिद्ध किया है। लेकिन ये इनके दिमाग का बल्ब नहीं जला, इनको चाहिए भैया जी वोट।
वो तो भला हो मोदी सरकार का और कर्नाटक की सरकार का कि उन्होंने इसको कैंसिल कर दिया भाई साहब, बहुत सही काम किया। पॉइंट जा है भैया जी कि ये वास्तव में इनके मुंह में राम है और बगल में छुरी है, छुरा है भैया, चाहे प्रियंका हो चाहे राहुल हो। ये हिंदुओं को भटकाने के लिए, बरगलाने के लिए राम नाम जपते हैं भैया जी। राम नाम जपना पराया माल अपना, ये इन्हीं के लिए, इन्हीं के लिए लिखा गया सेंटेंस है भाई साहब। इसलिए भले ही आप भगवान श्री राम का कितना भी नाम ले लो, आपका उद्धार ना हो पाएगा भाई साहब, क्योंकि आपके कर्म खराब है। आप इंसान को नहीं, अब तो भैया भगवान को धोखा देने लगे, और क्या कर लगता है भाई साहब इनके लिए। इसी बीच भाई साहब बोरिंग तो आप सभी के घर में हो सकती है और साथ में खेती किसानी में भी बोरिंग होती है। दिक्कत क्या हो रही है भाई साहब, पानी चला जाता है। तो एक स्टार्टअप ने क्या किया, एक रोबोट बनाया है जो कि बोरवेल में नीचे जाएगा और स्कैन करेगा, फोटो खींचेगा, हाइड्रोलॉजिकल एनालिसिस करके पता लगाएगा कि कहां पर एक्स्ट्रा ड्रिलिंग करने से पानी बढ़ सकता है, पानी की क्वालिटी बढ़ाए, पानी की क्वांटिटी बढ़ाएं। तो कई किसानों की तो भैया आय 50% बढ़ गई, क्योंकि बोरिंग को मॉडिफाई कर दिया, बोरिंग में जो ब्लॉकेजेस थे उनको ओपन कर दिया। तो चूंकि रोबोट और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से ये मूलभूत समस्या का समाधान हो रहा है, तो ये जो सॉल्यूशन है रोबोटिक, उसकी पूरे देश में डिमांड होने वाली है। बहुत बढ़िया काम किया स्टार्टअप ने। इसी बीच भाई साहब आपको हम याद दिलाएं, एक नटवर सिंह साहब हैं, अभी भी हैं, वो कांग्रेस के शासनकाल में फाइनेंस नहीं, फाइनेंस नहीं फॉरेन मिनिस्टर थे। उन्होंने कहा था कि दुनिया का कोई देश नहीं चाहता कि भारत मजबूत बने और ताकतवर बने। अब ये उनका जो उद्देश्य है उसकी पूर्ति में कौन मदद करता है? उनकी कांग्रेस। तो कांग्रेस ये सुनिश्चित करने के लिए थी कि भारत कभी मजबूत ना बने, कभी भारत अपने पैरों पर खड़ा ना हो, आत्मनिर्भर ना बनो। अब वही कांग्रेस कमजोर हो रही है, तो जो पश्चिमी देश हैं उनको यही नहीं पोसा रहा है कि अरे यार 75 सालों से बढ़िया काम चल रहा था, अरे कांग्रेस को भैया जी फुर्सत नहीं मिलती थी शौचालय बनवाने की, शौचालय बनवाने के लिए मोदी का इंतजार करना पड़ा, बैंक अकाउंट खुलवाने के लिए मोदी का इंतजार करना पड़ा, अब जब खुल गए तो भैया जी पश्चिमी देश क्या करेंगे भैया जी, इंडिया को टारगेट करेंगे। तो भैया जी ये जो खालिस्तान मूवमेंट चल रहा है, Canada में विरोध प्रदर्शन हो रहा है, तो स्वाभाविक है भैया जी अपन को डरना घबराना नहीं है, शान से खड़े हो आप सीना चौड़ा करके। क्यों भैया? स्वामी विवेकानंद कह गए थे कि पहले ये आपका मजाक उड़ाएंगे, मजाक से काम नहीं चला, खूब मजाक उड़ाया उन्होंने हमारी संस्कृति का, उससे काम नहीं चला, तो फिर इन्होंने भैया अपोज किया, रेजिस्ट करना चालू किया है हमारी संस्कृति को, हमारे परम वैभव के उत्कर्ष को, हम जो प्रगति कर रहे हैं उसको ये अपोज कर रहे हैं। जब ये अपोज भी फेल हो जाएंगे तो ये हमारा सपोर्ट करेंगे।
ये हमारा सपोर्ट करेंगे, ये हमारी प्रशंसा करेंगे। इसलिए अभी जो दुनिया भर में हमारे खिलाफ लिखा जा रहा है, भैया जी अच्छी चीज है, इसका मतलब है हम आगे बढ़ रहे हैं। वो गुरु मूवी का डायलॉग आपने सुना होगा कि लोग आपका विरोध करें मतलब आप प्रगति कर रहे हो भाई साहब। इसी बीच भाई साहब आप इस मैप को देख लीजिए, बाइडन बब्बा वीकेंड मना रहे, उनका वीकेंड बर्बाद कर दिया रूस ने। बोले कैसे? बोले ये क्या सोच रहे थे कि हम यूक्रेन में लड़ लेंगे और रूस यहीं विदा रहेगा, यहीं फंसा रहेगा रूस, हम अपनी जमीन पर युद्ध नहीं लड़ना। इनका सबसे बड़ा डर यही है इनको कि इनको अपनी जमीन पर नहीं लड़ना, इसलिए कभी अफगानिस्तान में, कभी यूक्रेन में, कभी मिडिल ईस्ट में ये करती रहते हैं उंगली भाई साहब, बड़े खराब देश है इसलिए। लेकिन रूस का कह रहा है कि भैया जी तुम हमें यहाँ रोकना चाह रहे हैं, नहीं हम तो डायरेक्ट तुम्हारे ही ईस्ट कोस्ट पे आ रहे हैं। कैसे आ रहे हैं भाई साहब? देखो आप, ये है इनका पूरा ईस्ट कोस्ट और यहाँ बीच में वो डिप्लॉय कर रहे हैं अपनी पनडुब्बी, और उस पनडुब्बी में ये ताकत है कि वो सीधा लैंड अटैक कर सकती है ईस्ट कोस्ट पे। इतनी तगड़ी मिसाइल है भैया जी, वो जो सबमरीन है उससे अमेरिकी सेना के भी होश उड़े हुए हैं भाई साहब। अगर वो डिप्लॉय हो गई तो भैया हम क्या करेंगे? अगर ये डिप्लॉय हो गई तो अमेरिकी जंगी जहाज जो कहते हैं पूरी दुनिया में घूमेंगे, भैया तुम अटलांटिक ओशन पार नहीं कर पाओगे, ऐसी हालत कर देंगे पुतिन तुम्हारी। यही दिक्कत है इनको, इसलिए यूक्रेन की लड़ाई छोड़ नहीं रहे। क्यों? क्योंकि अब लड़ाई सीधा इनके घर में घुसने वाली है। बहुत सही कर रहे हैं पुतिन साहब, बाइडन बब्बा की बत्ती ऐसी जलेगी भाई साहब। इसी बीच भाई साहब शेयर मार्केट में अभी गिरावट चल रही है, लोग बाग परेशान है, लेकिन हमें सांत्वना इस बात की है कि भैया जी हमारा कोई भी कोई भी स्टूडेंट परेशान नहीं है और हमें परेशान नहीं कर रहा। हमसे भैया जी एक आदमी ने नहीं पूछा, आपको हम खुले पब्लिक चैनल पे बोल रहे हैं भाई साहब, कोई भी स्टूडेंट कमेंट करके बोल सकता है कि सर हमने तो बोला है आपको, आप झूठ बोल रहे हैं। हमारे एक स्टूडेंट ने, हजार से ज्यादा स्टूडेंट ने नहीं कहा आज तक भैया जी हम परेशान हैं सर, हम क्या करें हम क्या करें, नहीं। क्यों? क्योंकि उनको पता है कि ये जो डिप है ये अपॉर्चुनिटी है, रोने धोने का मौका नहीं है। क्यों नहीं है भैया जी? देखो आप ध्यान देखो आप ध्यान से, अभी क्या है, ब्याज दरें बढ़ रही हैं, फिर ये बढ़ जाएंगी कुछ दिनों बाद, और फिर या तो ये यहीं पे रहेंगी या ये गिरेंगी। अभी हम कहाँ पे, अभी हम कहीं पे यहां पर हैं। अब अगर ब्याज दरें स्टेबल हो जाती है तो कौन जीता? हम जीते। और अगर ब्याज दरें गिरती हैं तो तो भैया और मजा आ जाएगा, जलवा खिंच जाएगा भाई साहब। ब्याज दरें घटाएं या इंडस्ट्री के लिए पॉजिटिव कदम उठाएं। तो अब यही क्रम होना बचा है, मतलब अच्छा समय आने वाला है। तो उसके लिए वर्तमान में चूंकि अभी ब्याज दरें बढ़ रही हैं इसलिए मार्केट गिरा हुआ है, भविष्य अच्छा होगा, ये चीज हमें फोकस करना है इस फेज पे जो कि अभी आने वाली है। निवेशक भविष्य के बारे में सोचता है, तो हम क्या बोल रहे हैं कि जो वर्तमान में डिप आ रही है that is an opportunity to accumulate good stocks at cheaper valuation. अच्छा माल सस्ते दाम पर खरीदने का मौका है।
जो अभी या भविष्य में गिरावटों पर अच्छा माल खरीदेगा वही भाई साहब दीपावली मनाएगा, वही दीपावली मनाएगा, अगले साल वही किंग होगा भाई साहब। जो हर गिरावट को रोने धोने का नहीं एक अवसर समझता है वही जीतेगा भाई साहब मार्केट में। ये सिद्धांत सदियों से काम किया है, सदियों तक काम करता रहेगा। इसी बीच भाई साहब देखिए Schaeffler, चर्चा करने के पहले स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर है, हमारा व्यक्तिगत निवेश है Schaeffler में और बना रहेगा। तो भाई साहब Schaeffler क्या कर रही है भैया, 1500 करोड़ का निवेश कर रहे हैं। किस लिए कर रहे हैं? बियरिंग बनाते हैं, ट्रांसमिशन कंपोनेंट बनाते हैं इंजन के, इनके बिना इंजन चल नहीं सकता है जो कंपोनेंट ये बनाते हैं। अभी तक क्या करता था, अभी तक ये India पर फोकस थे, तो मान लो India में डिमांड कम हुई तो धंधा चौपट हो जाएगा, धंधा कमजोर हो जाएगा। ठीक है, अब इन्होंने कहा है कि हम ग्लोबल डिमांड को भी सप्लाई करेंगे, तो उससे हुआ क्या, India कमजोर है तो ग्लोबल डिमांड आ जाएगी, तो मान लो अगर कभी ग्लोबल कमजोर है तो इंडियन डिमांड आ जाएगी, तो धंधा हो जाएगा स्टेबल। और दोस्तों हमारा व्यक्तिगत अनुभव है भैया जी, जो स्टेबल धंधे हैं वो ज्यादा अच्छे रहते हैं एक निवेशक के दृष्टिकोण से। स्टेबल हो और आगे बढ़ता रहे धंधा तो भाई साहब बहुत बढ़िया चीज है। जो धंधा बहुत उठा उठापटक होती है जिसमें, वो पसंद नहीं आते भाई साहब। टेंशन के साथ हमें पैसा नहीं बनाना, पैसा बनाना है और चैन से बनाना है, इसलिए हमें स्टेबल धंधे पसंद हैं। दूसरा, दो प्लांट लगा रहे हैं, एक लग रहा है गुजरात में, दूसरा लग रहा है बेंगलुरु में। जो अपने डीजल के पेट्रोल की गाड़ियां हैं उनके कंपोनेंट तो बना ही रहे हैं, साथ में इलेक्ट्रिक के भी कंपोनेंट बना रहे हैं भैया जी। इलेक्ट्रिक कंपोनेंट कोई कंपनी बना ले, उसके ट्रांसमिशन कंपोनेंट यही भेजेंगे भैया जी, उसमें कुछ ना कुछ कंपोनेंट Schaeffler के लगे होंगे। तो ये जो Schaeffler में हमारा निवेश है, इससे हम कितनी थीम खेल रहे हैं। देखो आप हाइड्रोजन भी खेल रहे, इलेक्ट्रिक व्हीकल भी खेल रहे, बेयरिंग भी खेल रहे, ट्रैक्टर भी खेल रहे, स्टेबल बिजनेस भी खेल रहे, एमएनसी है, डिविडेंड पेइंग कंपनी है, सारे सारे जो सिनेरियोज है वो हम फोकस में रखे हुए हैं। अब दोस्तों आप देखिए, शेयर प्राइस सबको पता होती है, गधे लोग शेयर प्राइस की बात करते हैं, और आप में से कुछ लोगों को ये बात बुरी लग सकती है, लेकिन सच बात है भैया, शेयर प्राइस तो काउंटर पे दिखती है, ये तो हर व्यक्ति को पता है कि Schaeffler का भाव कितना है। लेकिन महत्वपूर्ण बात क्या है कि क्या आप धंधा समझते हो, कि आप स्ट्रेटजी समझते हो, कि आप उसका भविष्य की योजना समझते हो, क्या आप ये पता है आपको कि उसका धंधा स्टेबल है या वोलेटाइल है। तो ये जो चीजें हैं ये पार्ट है फंडामेंटल एनालिसिस की, और इनसे बनता है निवेश का सही नजरिया। यहाँ पर हम खरीदने बेचने की राय अथवा रिकमेंडेशन कुछ नहीं दे रहे, हम आपको बता रहे कि this should be your ideal approach to select a stock for investment purpose. आप दोस्तों आप में से जो शेयर मार्केट में शुरुआत कर रहे हैं वो फोकस कीजिए Atmanirbhar Investor Course में, क्योंकि इसमें हमने पढ़ाई है बाजीराव की वेल्थ क्रिएशन स्ट्रेटजी।
ये स्ट्रेटजी ऐसी थी जिसके बल पे पेशवा बाजीराव ने इकतालीस युद्ध जीते, हर युद्ध में मुगलों की मटिया मेटी। वही स्ट्रेटजी जो मुगलों के खिलाफ काम करी थी वो मार्केट में भी चलेगी मक्खन की तरह। साथ में वही जब शेयर मार्केट में गिरावट होती है तब भी पैसा बनता है, अगर वहां का वही मार्केट रहे तब भी पैसा बनता है। आचार्य चाणक्य की हेजिंग स्ट्रेटजी के माध्यम से जो हमने पढ़ाई है आत्मनिर्भर फ्यूचर्स एंड Atmanirbhar ऑप्शन कोर्स के माध्यम से, और आज हम चालू कर रहे हैं अपना नया कोर्स आत्मनिर्भर एडवांस्ड ऑप्शन कोर्स। तो ये सभी कोर्स जो है एक से बढ़कर एक हैं, इन पर 50% तक का भारी भरकम डिस्काउंट उपलब्ध है रामनवमी और हनुमान प्राकट्योत्सव के उपलक्ष्य में, इसलिए डिस्काउंट का लाभ उठाएं। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, क्लिक करके अपना पसंदीदा कोर्स ज्वाइन कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।